इस नए साल पर फ्रेंड्स इस तरह से केक बनाकर मुंह मीठा करें। देखिए कितना सॉफ्ट है, कितना स्पॉन्जी है, हर एक जाली आपको दिख रहे हैं फ्रेंड्स। तो बस क्या करना है, चलिए हम भी शुरू करते हैं बनाना। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से अनुरोध है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। आज हम Oreo biscuit से बहुत ही सिंपल तरीके से केक बनाएंगे, बहुत ही आसान तरीके से। तो इनको हम सबसे पहले कट कर लेते हैं, यहाँ से कट करके और इनको निकाल लेते हैं आराम से। तो देखिए यहाँ पे हम बिस्किट को, ये बड़े वाले हैं पैकेट, तो इनमें हम दो पैकेट लेंगे और एक और काट इसी तरह से कट कर लेंगे हम। यहाँ पर अभी हम क्या करेंगे, इनका जो क्रीम है आहिस्ता से निकाल लेंगे, बिल्कुल टूटना नहीं चाहिए ये। तो देखिए इस तरह से हम क्रीम को निकाल के और ये मिक्सर जार में बिस्किट को ले लेंगे। तो इसी तरह से सारे क्रीम को हम निकाल लेते हैं। यहाँ पर सारे बिस्किट के क्रीम हम यहाँ पर निकाल लिए हैं। अब हम इनको पीस लेते हैं, एकदम बारीकी पीस लेंगे। यहाँ पर अच्छे से हम बिस्किट को पीस लिए हैं। अब हम इनको ले लेते हैं एक बॉल में, रुक रुक के चलाइएगा। अब हम केक टिन तैयार कर लेते हैं। इनके बारे में हम बाद में बताएंगे आपको। यहाँ से आप बटर या घी कुछ भी ले लें। आज हम बटर पेपर इनमें नहीं लगा रहे हैं, अच्छे से इन्हें ग्रीसिंग कर दें। यहाँ पे हम थोड़ा सा लेंगे चुटकी भर मैदा। मैदा को हम सभी जगह इस तरह से फैला देंगे, देखिए आराम से। बाकी बचे हुए मैदा को हम यहाँ पे डस्टिंग से झाड़ लिए हैं। अब इनको तैयार कर लिए हैं। अब हम चलते हैं गैस के पास। यहाँ पे हम गैस ऑन करके ले लिए हैं कढ़ाई। आप कुकर में या वेब में कुछ भी में आप कर सकते हैं, बहुत आसान तरीके से केक बनने वाले हैं ये। तो यहाँ पे हम इनको लेड लगा करके ढक देते हैं। इसमें आप पेपर लगा लीजिएगा। यहाँ पर आप ये तो मैदे से या आटा का डो बना करके चिपका सकते हैं। यहाँ पे हम पेपर लपेट के लगा दिए हैं। तो यहाँ इनको फ्री हीट होते थे। अब चलते हैं हम बैटर तैयार करने। लेंगे हम चुटकी भर Baking Powder, और कुछ ज़्यादा नहीं ले रहे हैं, और मीठा तो रहते ही हैं बिस्किट। तो यहाँ पे हम लेंगे चीनी पाउडर, घर में बना लीजिएगा, और नहीं तो मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। यहाँ पर तो मीडियम चम्मच यानी कि दो चम्मच हम, और लगभग मान लीजिए तीन चम्मच पाउडर लिए हैं शुगर पाउडर। यहाँ पे हम एक चम्मच Refined oil बिना स्मेल वाला है, इनको अच्छे से मिला लेते हैं हम बढ़िया से, और थोड़ा थोड़ा करके हम अच्छे से पहले इनको मिला लें ताकि अच्छे से ये मिल जाए। सभी मिश्रण को हम अच्छे से मिला लिए हैं यहाँ पर। अब हम लेंगे रूम टेम्परेचर का दूध। तो दूध हम लिए हैं आधा कप, जो थोड़ा थोड़ा करके आपको लेना है, एक साथ मत लीजिएगा। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके दूध हम और ले लेते हैं। इस तरह से अच्छे से एकदम फेंट लें। और देखिए अभी काफ़ी ठीक है ये, थोड़ा सा और दूध लेंगे, थोड़ा थोड़ा करके हम आधा कप दूध इनमें ले लिए हैं। अब फिर से हम इनको फेंटेंगे।
थोड़ा देर। यहाँ पे काफ़ी अच्छे से फेंट लिए हैं आप, कुछ इस तरह के बैटर हमारे तैयार हो गए हैं बहुत अच्छे से। तो आधा कप दूध हम लिए हैं, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, आपके बिस्किट पर निर्भर करें, आप एक पैकेट लेते हैं कि दो पैकेट लेते हैं तो हिसाब से आप दूध ले लीजिएगा। तो चलिए सारे बैटर को हम यहाँ पर ले लेते हैं अच्छे से। देखिए अच्छे से टैप कर लिए हैं इस तरह से। अब चलिए चलते हैं गैस के पास। तो अब हम ढक्कन हटा लेते हैं प्लेट को, और ध्यान से हटाइएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पे अब आराम से इनको हम रख देते हैं और इनको 35 मिनट तक कम से कम पकने दीजिए, बीच में बिल्कुल मत इनको खोलिएगा। 35 मिनट बाद मिलते हैं, उससे पहले चलिए कुछ देख लेते हैं आगे का प्रोसेस। यहाँ पे लेंगे हम एक ड्रॉप रेड कलर, बस एक ड्रॉप, ज़्यादा मत लीजिएगा। यहाँ पे हम ले लिए हैं और अब इनको अच्छे से हाथ से मिला दें इस तरह से। थोड़ा सा हाथ पे घी लगा लें इस तरह से, घी बटर कुछ भी लगा लीजिए और इनको पहले मिलाएं अच्छे से। तो एक बार इनको हम देख लेते हैं, क्योंकि हम बार-बार लेट नहीं उठाए हैं। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर केक कितना बढ़िया से फूले हैं। टूथपिक से हम देख लेते हैं हर जगह पर बिल्कुल क्लीन है यहाँ पे फ्रेश, आप देख सकते हैं। एक जगह और बार-बार चेक कर ले, देखिए केक बनकर तैयार हो गए हैं, हर जगह हम पिक कर लिए, देख सकते हैं। तो गैस कर देते हैं ऑफ और इसी तरह से हम झट से ढक देते हैं और इनको ठंडा होने देते हैं आराम से। इनको ठंडा होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये फूले हुए हैं ना, ये नीचे चले जाएंगे। तो बस यहाँ पे ठंडा होने दें, इनको निकालने की भी अभी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए ठंडा होते हैं तब तक हम कुछ और, और काम कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे इन्हें थोड़ा सा एक बार मसले और अब हम यहाँ पे छोटा सा गोली ले लेते हैं और यहाँ से इनको हल्के हाथ से अच्छे से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके यहाँ इनको बैठा देंगे। फिर से हम गोली लेंगे और देखिए इस तरह से आपको अच्छे से, ये देखिए बहुत बढ़िया बनेंगे ये। और इस तरह से फिर एक बार और आप थोड़ा सा और डोले यहाँ पे और फिर से यहाँ देखिए कितना खूबसूरत बने हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हम लिए हैं बटर पेपर। बटर पेपर पे हम घी फैला लिए हैं। बोलिएगा इसका क्या काम मैम, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ स्प्रिंकल को हम इस तरह से फैला लेते हैं। और आप यहाँ पे क्या करना है आपको कि इस तरह से लंबा बना लें, इस तरह से कुछ। तो इसी तरह से हम सबको लंबा फीता बना लेते हैं। अच्छे से हम रिबन तैयार कर लिए हैं। अब इनको आपको कुछ नहीं करना, बस इनको साइड कर दे, थोड़ा सेट हो जाए। अब हम आगे के प्रोसेस देख लेते हैं। तो अब हम केक को यहाँ से थोड़ा सा नाइफ से साइड कर लेते हैं।
अच्छे से और एक प्लेट लगा करके आप इन्हें आराम से पलट लें। तो आप देख सकते हैं कि कहीं से भी कुछ भी नहीं जला हुआ है और नीट एंड क्लीन ये केक बने हुए हैं। तो आप इस तरह से बस हल्का सा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा चॉकलेट सिरप गिराए, इसलिए कि हम आपको बताते हैं किस लिए। तो यहाँ पर आप थोड़ा थोड़ा स्प्रिंकल कर दें, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा। अब हम उठाएंगे हम अपना फीता। फीता को हम अच्छे से यहाँ रिबन को सेट करेंगे इस तरह से। फीता को आप चिपका दें, देखिए बहुत अच्छे से। और ये साइड को हम यहाँ अभी फिर से फीता पर हम बनाएंगे उसी तरह से। तो यहाँ पे साइड में भी हम अच्छे से रिबन को यानी कि फीता को अच्छे से चिपका लिए हैं। अब आपको क्या करना है कि जो हम फूल बनाए थे, तो देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ना फ्रेंड्स। तो अभी अब कुछ नहीं करना है, बस थोड़ा सा चॉकलेट सिरप को ये देखिए हल्का सा एकदम इस तरह से आपको करना है, बस बस ज़्यादा कुछ नहीं करना है आपको। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ना। यहाँ पर अब हम एक जगह से इनको दूसरे जगह ले जाना है। तो इस तरह से आपके पास कोई भी प्लेट हो आप ले सकते हैं यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। और ये जो हमारे मतलब फीता आ गए हैं यहाँ से, तो इनको कोई दिक्कत नहीं है, आप कभी भी इनको आराम से फीता को साट सकते हैं। तो चलिए इनको हम सेट कर दिए हैं। और अब आपको क्या करना है, हर जगह से हम आपको दिखा देते हैं। देखिए कितने खूबसूरत लग रहा है ना। तो अब आपको ये स्पॉन्जी केक Oreo biscuit का हम आपको कट करके दिखाते हैं। काटने का तो मन नहीं कर रहा है फ्रेंड्स, पर क्या करें, काटना तो पड़ेगा ना। तो यहाँ से देखिए इस तरह से आपको केक कट करना है। और अब यहाँ से आहिस्ता से इनको निकालें, एकदम बहुत प्यार से निकालना है आपको इस तरह से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे केक कितना बढ़िया बने हैं ना, ये देखिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हर जगह से जाली आपको नज़र आ रहे होंगे। लगी Oreo biscuit से ये केक फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों में और सोशल मीडिया पर टोटल व्हाट्सएप पे आप शेयर कर सकते हैं फ्रेंड्स कि इस तरह से घर में जो भी चीज़ है तो बहुत ही अच्छे से ये Oreo biscuit से जुगाड़ू केक बना करके आप सर्व कर सकते हैं। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ना। तो चलिए video अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नई video लेकर के, तब तक के लिए thank you.